नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल पांचाल और आप देख रहे हैं हमारा चैनल drrago study. आप जानते हैं Final ईयर के छात्रों को जो एग्जाम है वो देने पड़ सकते हैं अगर ugc नहीं माना और अगर कोर्ट ने फैसला जो है छात्रों के हक में नहीं दिया तो। लेकिन कल जो SUPREME COURT का फैसला आना है और उम्मीद यही है कि छात्रों के हक में फैसला आएगा, क्योंकि आप ये जानते हैं कि जो पंजाब का हाई कोर्ट है, हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट जो है, उसने छात्रों के हक में जो है सुझाव दिया है यूनिवर्सिटीज़ को कि उनके एग्जाम ना करवा के बल्कि उनके प्रीवियस रिकॉर्ड के बेस पे छात्रों को प्रमोट कर दिया जाए। यानी कि जो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट है वो खुले तौर पर कहें तो छात्रों के समर्थन में आ गया है, उसके बयान जो है छात्रों के समर्थन में ही है। तो इससे उम्मीद आप ये लगा सकते हैं कि SUPREME COURT भी कल आपके हक में फैसला देगा। तो कल जो है साढ़े दस बजे जो उसकी सुनवाई होगी, उसके बाद जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक शायद जो है वो उनकी सुनवाई पूरी हो जाएगी। तो मैं आपको अपडेट दूंगा चैनल पर, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा लेना है। और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो देखिए, जो छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी है अलख आलोक श्रीवास्तव जी, जो कि छात्रों के हक में जो है केस लड़ रहे हैं SUPREME COURT में, उन्होंने बताया है कि ugc ने अब जो वेस्ट बंगाल के गवर्नर हैं उनको भी इस बारे में इंफॉर्मेशन दी है कि कल SUPREME COURT में सुनवाई है। तो इन्होंने यहाँ पर बताया है कि ऐसा वो कर की क्यों कर ही क्यों रहे हैं, क्योंकि ugc जो है वो इस चीज़ का इंतज़ार ही क्यों कर रहा है कि SUPREME COURT जो है क्या डिसीजन, डिसीजन जो इसमें देगा। ये ugc को खुद सोचना चाहिए कि हालात ख़राब हैं, ऐसे में छात्र कैसे एग्ज़ाम देने जाएंगे। तो उन्हें खुद डिसीजन लेना चाहिए कि छात्रों को बिना किसी एग्ज़ाम के प्रमोट कर दिया जाए। माना कि क्वालिटी एजुकेशन की ज़रूरत है, लेकिन हालात जो हैं उनके हिसाब से अगर बात करें तो यहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन की ज़रूरत है या फिर छात्रों की ज़िंदगी की ज़रूरत है। अब देखिए, why can't UGC withdraw its order by its own and award degrees basis past performance। तो यहाँ पर इनका साफ कहना है कि ugc जो अपने ऑर्डर जो दिए दे रखे हैं, उन्होंने जो गाइडलाइन दे रखी है उनको वापस क्यों नहीं ले लेता है और छात्रों को उनके प्रीवियस रिकॉर्ड के बेस पर ही उन्हें डिग्री क्यों नहीं दे देता। Why to force students to go to court, छात्रों को हमेशा जो है कोर्ट में ही जाने के लिए क्यों जो है यहाँ पर फोर्स किया जाता है, क्यों उनके ऊपर जो है प्रेशर डाला जाता है कि उन्हें आखिरकार जो है कोर्ट में ही जाना पड़े। और यहाँ पर चौथा पॉइंट उन्होंने बताया कि why to set bad precedents, यहाँ पर ये बुरे एग्जाम्पल ही क्यों देते हैं कि बाद में ये कहा जाए कि ये कोरोना काल कभी आया था और जो है ऐसे टाइम में भी ugc ने जो है छात्रों के हित को ना सोचकर अपने हित, अपने जो अहम है, अपना जो घमंड है उसको देखा, ना कि छात्रों के हित को। ऐसे एग्जाम्पल क्यों सेट कर रहा है ugc, ये उन्होंने साफ शब्दों में यहाँ पर कहा है। और जो गवर्नर हैं वेस्ट बंगाल के, उन्होंने देखिए यहाँ पर ट्वीट करके बताया था कि हम छात्रों के हित में, यहाँ पर ये जो है छात्रों के हित में है, इन्होंने साफ कह रखा है कि हम छात्रों को प्रमोट करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं वेस्ट बंगाल भी उन्हीं राज्यों में से है जो कि ugc गाइडलाइंस के साफ साफ खिलाफ आया था, छात्रों के हित में जो वो आगे आया था। तो इन्होंने बताया कि स्टूडेंट इंटरेस्ट प्रायोरिटी, हमारे जो छात्र हैं उनके हित हमारे लिए सबसे पहले हैं। I am alive to your concern, आपकी समस्याओं को देखने के लिए जो मैं यहाँ पर बैठा हूँ।
As per UGC chairman petitions are listed for hearing in. आप जानते हैं ugc के जो चेयरमैन हैं उनके खिलाफ जो पिटीशन डाल रखी है, जो जो उसके खिलाफ के जो अब सुनवाई होनी है, मंडे को जो है SUPREME COURT में सुनवाई होगी, यानी कि 27 तारीख को, और दिल्ली हाई कोर्ट में 30 जुलाई को सुनवाई होगी और बॉम्बे हाई कोर्ट में 31 जुलाई को सुनवाई होगी। और आप जानते ही हैं कि पंजाब का जो हाई कोर्ट है, हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट, वो पहले ही जो है अपना सुझाव जो वो दे चुका है यूनिवर्सिटी को कि आप परीक्षाएं ना ले, छात्रों को प्रमोट कर दें। अब ये देखिए यहाँ पर उन्होंने ये और चीज़ भी कही है, ममता जो, जो बनर्जी हैं वेस्ट बंगाल की जो सीएम है, उनको भी यहाँ पर टैग करते हुए उन्होंने लिखा है need to be proactive rather shield VCs whose acts are under scanner. उन्होंने यहाँ पर जो है पूरी तरह सक्रिय हो जाने को कहा है उनको जो है सीएम को कि आप भी जो तैयार हो जाइए इस मामले को लेकर, क्योंकि जो है सोमवार को इसका भी जो है यहाँ पर कुछ ना कुछ जो है अपडेट जरूर मिलने वाली है। अब आप एक चीज़ देख लीजिए, ugc को और सरकार को छोड़कर सभी आपके समर्थन में है, यहाँ तक कि जो है हाई कोर्ट भी समर्थन में आ चुका है पंजाब का, और इसके अलावा भी उम्मीद है बाकी जो राज्य के जो हाई कोर्ट हैं वो भी आपके समर्थन में आएंगे, और कल SUPREME COURT का भी फैसला आपके समर्थन में आ जाएगा। और छात्र संगठन तो आपके समर्थन में है ही, और आपके पेरेंट्स भी नहीं चाहते कि एग्जाम हो, लेकिन बस ugc है और जो सरकार है वही अड़ा है कि छात्रों के एग्जाम होने चाहिए। तो अब उम्मीद करते हैं कल जो फैसला आएगा आपके हक में आएगा, या अगर कल फैसला नहीं भी आता है, कोई आगे की तारीख मिलती है, लेकिन जो डिबेट होती है वो आपके हक में हो, वो जो पॉजिटिव वे में जाए आपके ही हक में, वो भी उम्मीद हम करते हैं। तो जो भी अपडेट कल आती है मैं आपको चैनल पर जरूर सबसे पहले दूंगा। चैनल को उससे जुड़ जाना, सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा लेना। ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके शेयर कर देना, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook Page को भी लाइक करके फॉलो कर लेना और नोटिफिकेशन ऑन कर देना।